English Grammar का ये 26th वीडियो है आज बात करेंगे verbs की और उसमें भी moods के बारे में हम बात करना चाहते हैं तो moods किसको कहते हैं उसको आपता कर लेते हैं बहुत सारे verbs ऐसे होते हैं जो different manners indicate करते हैं याने किस तरह से वो होता है ऐसा एक शब्द वर्ब आता है तो mood का मतलब है indicate different manners याने कि कोई वर्ब से वो facts दिखाता है कोई वर्ब से वो questions के लिए use करते हैं और कई-कई वर्ब हम ऐसे use करते हैं उस manner से हम use करते हैं जैसे के हम command देते हो तो यहाँ पे हम example से बात करेंगे he is a teacher तो यहाँ पे is verb आया है तो वो एक manner दिखाता है एक fact दिखाता है तो इसलिए यह एक mood होता है indicate करता है they read books तो यहाँ पे read है वो एक manners दिखाते हैं एक fact दिखाते हैं when did he come? तो questions हम पुछते हैं why are you going there? वो भी questions है please come here यहाँ पे हमने command किया है command में भी बहुत सारे चीज़ होती है हमने please शब्द लिखा है उसके हिसाब से हम समझ सकते हैं यहाँ पे come जो verb है वो request के लिए use किया है वो manner दिखाता है I wish she were here यहाँ पे where शब्द है verb है वो एक supposition याने के wish दिखाता है Oh God help us तो यह जो सारे शब्द है तो वो कोई ना कोई cheese manners दिखाते है facts दिखाते है याद रखिये number एक number दो questions हम का use कर सकते है और तिसरी बात command के बारे में भी हम use कर सकते है तो यह सब mood है तो अंगरीजी भाशा में कितने प्रकार के mood है three types के mood है पहला है indicative mood दूसरा है imperative mood और तिसरा है subjective mood so three types of moods here we have mentioned हम बात करेंगे अब पहला mood की याने के indicative mood किसे कहते है तो this sentence is वहाँ पे verb show facts याने के कुछ ना कुछ चीज facts के बारे में verbs बात करता है manners दिखाता है तो उसको हम indicative mood कहते है वो indicate करते है facts इसलिए उसको indicative mood कहते है सामान जेते हो वो simple sentence जो हम use करते है वैसे होते है तो बहुत सारे शब्द वो यहाँ पे questions का भी होता है वो भी indicative mood में हम शामिल करेंगे याने के समझ लिजिए कि facts दिखाते है simple sentences है और questions है यह तीन चारी सारी चीज अगर कोई verbs दिखाता है तो वो verb को हम indicative mood कहेंगे she is cooking rice यहाँ पे is शब्द है verb है वो एक pack के लिए use किया गया है he comes in the evening has he passed the exam why was he late तो यह sentences लिखे है verbs का use किया है वो facts है questions है इसलिए उसको हम indicative mood कहेंगे तो यह था पहला mood indicative अब बात करेंगे second type of mood and that is imperative mood आपको पता ही है कि imperative mood में क्या होता है याने कि some of the verbs are used to give command command में भी बहुत सारी चीज है मैंने पहले ही बताया कि आप को advice के लिए भी शब्द यूज कर सकते है और request के form में भी हो सकते है तो यहाँ पे जो हम sentences use करते है वो you से शुरू होता है लेकिन हम जिस से बात कर रहे हैं वो हमारे सामने होता है तो जो लोग सामने हैं उसको फिर से you कहके बुलाना वो अच्छा नहीं लगता है तो you conversation में से omit होता है dropped होता है इसलिए sentence में लिखा नहीं जाता imperative mood में वो दिखाया नहीं जाता लेकिन होता है फर एक्जामपल go there यह command है लेकिन हम ऐसे नहीं लिखते है you go there तो यहाँ पे you drop कर दिया है सिर्फ go there ऐसे हम कहते है हाँ ऐसा भी हो सकता है कई कई बार command में भी you का प्रियोग किया जा सकता है लेकिन अगर वो speaker है वो कोई आदमी को उसको emphasize करना पढ़ता है उसको specially indicate करता है तो you उसको लिख सकते है मानलो के बहुत सारे लोग है उसमें से कोई एक आगे आया है और वो उसको कहता है कि you do this तो यहाँ पे यह emphasize हो गया है otherwise यह you का प्रियोग नहीं होता है सिर्फ उसको drop करके go there और जो भी आप imperative sentences बनाना चाहते है लिखना चाहते है बुलना चाहते है उसका प्रियोग कर सकते हैं जैसे कि आप बूल सकते हैं request में help me we don't say you help me show me your book walk slowly तो ऐसे हम प्रियोग कर सकते हैं तो यह बात हुई imperative mood की और भी आगे हम उसके बात करेंगे कि कैसे कैसे हम नए sentence का प्रियोग करें जैसे कि हम प्रे कर सकते हैं यहाँ पर advice नहीं है suggestion नहीं है wish नहीं है oh god be kind to us तो वो भी एक imperative type का sentence ही है don't do it again तो यहाँ पर एक suggestion है याने के advice भी है तो ऐसे हम imperative mood का verbs use कर सकते हैं बहुत सारे प्रियोग हम let से भी करते हैं let एक auxiliary verb है तो उसका प्रियोग भी यहाँ पर imperative mood में हो सकता है जैसे कि let her go to home तो यहाँ पर let का प्रियोग किया गया है तो go verb है वो imperative उसका प्रियोग होता है let him enter the meeting let's read together तो यह जो शब्द है verbs है वो उसको हम imperative mood के verbs कहेंगे तो यह था दूसरा टैप का verb का mood imperative mood और आखिर में हम बात करेंगे तिसरे mood की subjective mood वो क्या होता है हम बात करते है तो बात में कई बार कोई हमारी wish होती है अपिक्षाय होती है इच्छाय होती है desire कोई हितु रहता है purpose कोई condition शर्थ बात करने में रहती है कोई possibility है या कोई supposition ये जो सारी चीजे कहने के लिए हम verbs का प्रियोग करते है याद रखिए अगर आपको wish desire purpose condition possibility इसी कुछ चीजे बतानी है कहनी है तो उसके लिए हम imperative mood का use करते हैं जैसे कि may you get success ये हम wish कर सकते है कि ये ऐसा हो तो उसके लिए हमने may you get success तो यहाँ get verb है और may है तो दोनों को मिला के एक subjective mood mood बनता है live a healthy life हम ये wish करते है long leave the king जैसे हम बोलते है God have mercy upon us right well that you may pass ये हम purpose हमारा है कि आप ऐसा कुछ हो ऐसा कुछ हो जाए तो इसके लिए हमने use किया है कि you may pass keep quiet lest others be disturbed we hope he may come if they should join how happy we should be तो ऐसा हम कह सकते हैं if I were you I would play देखो ये where का use है where किसलिए है जो मैं हूँ वो और कोई चीज नहीं हो सकती है मतलब कि I है वो you नहीं हो सकता है इसलिए एक subjective mood बनता है एक wish है का अगर मैं तुमारी जगह होता तो मैं खेलता if I were you I would play तो हम ऐसे बोलते हैं if it were true he would believe ये सही है तो देखो ये तो मतलब हो सकता है नहीं भी हो सकता है तो if it were true अगर ये सही है तो he would believe तो कई भार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे close है वो if से शुरू होता है धो से शुरू होता है लेकिन sentence में जैसे हमने you drop कर दिया है वैसे ही if और धो से शुरू होता शब्द drop कर सकते हैं ये अगले sentences आपने पढ़े है if I were you I would play if it were true he would believe इसमें है अगर हमें उसका use नहीं करना है drop करना है तो जो वहाँ पे subject है उसका प्रियोग करना पढ़ेगा मतलब कि आप ऐसे लिख सकते है if he were a captain he would decide it अगर वो captain है तो वो पक्का करेगा तो यहाँ पे if he were ऐसा लिखा है लेकिन हमें if नहीं लिखना है तो हम where he a captain he would decide it यहाँ पे आप देखेंगे कि where वो subjective mood का verb है और उसके बाद he जो subjective है subject he उससे पहले use किया गया है तो close में जो भी subject है उससे पहले आपको where लिखना है where he a captain तो if he were उससे उल्टा कर दीजिए where he a captain he would decide it where the piano work I would play मतलब sentence ऐसा भी हो सकते है if I if the piano works I would play तो if the piano where I would play ऐसे भी हो सकते है where you are sensible you should do it or you should do it or something इसे बोल सकते है तो यह जो चीज है तो हम subjective mood में use कर सकते है subjective mood में कई बार model auxiliary verb का भी प्रियोग हम कर सकते हैं लेकिन अभी जमाना ऐसा हो गया है कि बुल चल की भाषा है उसमें भी होले होले changes आ रहे है नए ने trends आ रहे है वो दिखाता है कि language है वो हमेशा बदलती रहती है तो यहाँ पे model auxiliary verbs का लोग ज्यादा तर use करते है subjective mood के बज़ए मतलब के where है let है उसके बज़ए model auxiliary verb का प्रियोग करना ठीक रहता है जैसे कि the tax officer asked that he be granted leave यहाँ पे देखो be verb हमने लिखा है वो bold लिखा है तो यह regularly use करते है लेकिन आजकार tendency क्या हो गई है कि instead of using be तो model auxiliary का use करके आपको पता है कि can, could, shell, should, will, would यह सब model auxiliary verbs है उसके बारे में भी हम अगले वीडियो में बात करने वाले ही है लेकिन आपको अभी तो पता है कि model auxiliary verbs क्या है तो मन में रखना है कि shell, will, may, might, can, could, will, would इस शब्द model auxiliary verbs है तो यहाँ पे सिर्फ be granted leave उसके बदले में वो model auxiliary verb का यूज करेंगे जैसे कि the tax officer asked that he should be granted leave तो यह should का प्रियोग किया गया है तो पोलिस ordered that he pay fine ऐसे regularly हम subjective mood में यूज करते हैं लेकिन he pay fine उसके बजाए model auxiliary verb का यूज करने के बाद ऐसा कुछ sentence बनेगा तो पोलिस ordered that he must pay fine तो यह सारी चीजे अभी हो रही है याने के subjective mood के बजाए model auxiliary verb का प्रियोग करते हैं तो यह three types of verbs के mood के बारे में हमने बात की है Thank you very much Have a good time झाल